Previous year question paper 2023 में जो पूछे गए थे और क्लास टेंथ के और किस चैप्टर का है, पॉलिनोमियल चैप्टर का। और इससे पहले फर्स्ट चैप्टर के वीडियो बना दिए गए, अगर आपने नहीं देखा है तो उसकी वीडियो जाइए देखिए, और बहुत ही अच्छे और बहुत ही सिंपल तरीके से समझाया गया, आपको बहुत ही अच्छा और बहुत ही मजा आएगा आपका। ठीक है, तो चलिए आज हम अपने क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Hello everyone, welcome to Challenger Classes. और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो देखते हैं क्वेश्चन क्या है। तो ये क्वेश्चन तो मैंने बताया कि बहुत ज्यादा पूछा जा रहा, एक नंबर का। अगर एक बार आप सीख लोगे ना दोबारा गलती नहीं करोगे। इस क्वेश्चन में पहले बोला गया दो जीरोज हैं, तो हम बात करते हैं कि अगर दो जीरोज होते हैं तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, जैसे हमने फर्स्ट जीरोज मान लिया, फर्स्ट जीरोज, फर्स्ट जीरोज को हमने अल्फा माना, अल्फा क्या है, फर्स्ट जीरोज हमारे पास अल्फा है, और सेकंड क्या है, सेकंड जीरो जो बीटा है। इनसे जो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बनता है तो उसको हम बताते हैं कैसे बनाया जाता है। देखो मान लिया मैंने लेट, लेट जो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बन रहा है वो पी एक्स बन रहा है, तो आप यहां रखिए के और एक बार मल्टीप्लाई करिए एक्स माइनस अल्फा, एक बार एक्स माइनस अल्फा और एक्स माइनस बीटा। ठीक है, तो जो इनसे मल्टीप्लाई करोगे तो आपको जो बन के आएगा क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, चलिए मल्टीप्लाई कर लेते हैं हमने, तो एक एक्स का मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर में, एक्स का मल्टीप्लाई एक्स में करोगे तो एक्स स्क्वायर, एक्स का मल्टीप्लाई करोगे इसमें बीटा एक्स आ जाएगा, और इसमें मल्टीप्लाई करिए तो माइनस अल्फा एक्स आ जाएगा, और यहां मल्टीप्लाई करेंगे प्लस अल्फा बीटा आ जाएगा। ठीक है, तो यहां आ जाएगा के, और यहां से आप क्या करिए एक्स स्क्वायर और माइनस एक्स को कॉमन कर लीजिए, जो बचेगा alpha plus beta into alpha plus beta plus alpha into beta आ जाएगा। ठीक है, ये बन गया। ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बनने का हमने जब जो दो जीरोज पता होते हैं तब इसको हम फाइंड करते हैं। अच्छा, हमारे पास तो दो जीरोज है, और आपको जब भी दो जीरो दिया रहेगा तो उससे क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल ही बनेगा, तीन जीरोज रहेगा तो क्यूबिक पॉलिनोमियल बनेगा, चार रहेगा तो बाई क्वाड्रेटिक बनेगा, और एक रहेगा तो लीनियर पॉलिनोमियल बनेगा। तो बनाने का तरीका यही है, अगर एक रहा तो एक्स माइनस अल्फा कर देते आपने, तीन होता तो x minus alpha x minus beta, और एक और लेते एक्स माइनस कुछ भी आप अल्फा बीटा गामा कर देते आपने। ठीक है, तो इससे पॉलिनोमियल अलग अलग डिग्री का बन के आएगा, जिसको हम क्यूबिक क्वाड्रेटिक अलग अलग बोलते हैं। तो चलिए यहां पर बोला गया कि कितने नंबर ऑफ क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल आप बना सकते हो जब आपके पास दो जीरोज हो। कितने हो, दो जीरोज। बहुत ध्यान समझने की कोशिश करना। यहां पर हमें अल्फा की वैल्यू जो दे दिया गया है वो कितना दिया गया, अल्फा की वैल्यू, वो अल्फा की वैल्यू दिया है माइनस फाइव, माइनस फाइव, और बीटा की वैल्यू कितना दिया हुआ, बीटा की वैल्यू दिया है माइनस थ्री। तो यहां आते हैं हमने जो पीएक्स पॉलिनोमियल बनने वाला है तो अल्फा और बीटा की वैल्यू यहां पुट कर देते हैं। तो यहां लिखा हुआ क्या, ऐसे k k x square x square minus alpha plus beta, alpha plus beta, alpha की वैल्यू है minus five plus minus three, ये हो जाएगा अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ into x plus alpha multiply beta, alpha multiply क्या हो जाएगा, बीटा हो जाएगा, प्लस अल्फा, अल्फा की वैल्यू है माइनस फाइव मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा, माइनस थ्री, ये हो गया, और इक्वल टू क्या हो गया, इक्वल टू जीरो लगाएंगे तब जब इक्वेशन बोला रहेगा, ठीक है। अब ध्यान से देखना, हमने इस क्वाड्रेटिक पॉलिनॉमियल में अल्फा बीटा की वैल्यू पुट कर दिया, तो यहां से आपका जो बन के आया, यहां से जो बन के आया, क्या बन के आया, वो k जो आया वो एक्स स्क्वायर माइनस माइनस का प्लस है, माइनस एट माइनस को मल्टीप्लाई करोगे प्लस एट के और प्लस फिफ्टीन, ये बन गया, ये क्वाड्रेटिक पॉलिनॉमियल बन गया। तो ये तो एक ही क्वाड्रेटिक पॉलिनॉमियल है, लेकिन आपके हिसाब से क्या हो जाएगा, ऑप्शन तुरंत फटाक से आप लगाओगे, कौन सा लगाओगे, वन वाला, लेकिन ये है गलत ऑप्शन। तो सही कौन सा ऑप्शन होगा, तो ये k की वैल्यू पे डिपेंड करता है। k की वैल्यू आपका, k का मतलब है कांस्टेंट, क्या है, k का मतलब है कांस्टेंट, ठीक है, k का मतलब है कांस्टेंट। कांस्टेंट अब कुछ भी हो सकता है आपका, जितने भी रियल नंबर होते हैं सबको हम कांस्टेंट ही बोलते हैं। क्या बोलेंगे, जितने भी रियल नंबर होते हैं सब क्या हो जाएंगे, कांस्टेंट हो जाएंगे। और रियल नंबर रूट में भी होते हैं, फ्रैक्शन भी होते हैं, डेसिमल में होते हैं, सारे टाइप के नंबर को हम क्या बोलते हैं, रियल नंबर। जैसे अब समझना ध्यान से कि हमारा क्या क्वाड्रेटिक पॉलिनॉमियल एक ही होगा या एक से अलग होगा, दो होगा, चार होगा या बहुत ज्यादा होगा। तो उसके लिए हमने क्या करते हैं, k की वैल्यू बदलते जाते हैं। अगर वन पुट करा तो ये बन जाएगा, k की वैल्यू टू पुट करके मल्टीप्लाई करा तो दूसरा क्वाड्रेटिक पॉलिनॉमियल बन जाएगा, तीसरा, ऐसे आप जितने भी नंबर बदलते जाओगे k की वैल्यू पे वो अलग अलग पॉलिनॉमियल बनता जाएगा। अब आपको पता है k की वैल्यू कितना होता है, इनफाइनाइट होता है, तो आपके क्वाड्रेटिक पॉलिनॉमियल भी कितने बन के आएंगे। तो इसके हिसाब से जो ऑप्शन होगा मोर देन क्या होगा, थ्री ऑप्शन सही हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन सही होगा, डी वाला, जिसको हम बोलेंगे मोर देन, मोर देन थ्री, ठीक है। तो आपको ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छे, बहुत ही आसान लैंग्वेज में समझ में आया होगा। और अगर क्वेश्चन समझ में आया तो चैनल पे लाइक और कमेंट करना ना भूले और अपने दोस्तों को शेयर करना भी नहीं भूले। तो आज के लिए इतना ही, और नेक्स्ट क्लास में नए क्वेश्चन के साथ मिलते हैं, और धन्यवाद।